राजधानी shimla में बारिश का सिलसिला जारी है। ऐसे में भूस्खलन और पेड़ गिरने की घटनाएं सामने आ रही हैं। बीती रात shimla के विकास नगर हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी में भवन पर भारी भरकम पेड़ आ गिरा। देवदार का ये पेड़ भवन की छत पर करीब ग्यारह बजे गिरा। पेड़ गिरने की आवाज़ सुनते ही लोग घरों से बाहर भागे। पेड़ गिरने से भवन को काफ़ी नुकसान हुआ है और भवन को भी खतरा हो गया है। ऐसे में घर में रहने वाले लोग रात को ही घर छोड़कर निकल गए थे। वहीं पेड़ गिरने की सूचना मिलते ही सुबह पेड़ को काटने के लिए वन विभाग के कर्मी मौके पर पहुंचे। फिलहाल पेड़ को भवन से हटाया जा रहा है। गौरतलब है कि shimla शहर में सैकड़ों पेड़ ऐसे हैं जो गिरने की कगार पर हैं। खासकर बरसात में पेड़ों के गिरने का खतरा भी ज़्यादा बना रहता है। अब तक बरसात में जगह-जगह करीब पचास पेड़ गिर चुके हैं। वहीं नगर निगम ने भी खतरा बने पेड़ों को जल्द काटने के निर्देश जारी कर दिए हैं।
मुझे स्थानीय हमारी पार्षद रचना जी ने मुझे दूरभाष के माध्यम से एक जानकारी दी थी कि रात को ग्यारह बजे एक पेड़ गिरा जिसमें block number C forty one है, जिसमें बहुत ज़ोर से दो तीन चार टैंकियां भी काफ़ी नुकसान भी हुआ और छत पे गिरा और लोगों में बहुत अफरा तफरी का माहौल था। और, और काफ़ी लोग, जब मैं स्थानीय हमारी जो पार्षद रचना जी ने रात भर इसमें सहयोग किया और अपने ना केवल सहयोग किया बल्कि अपने घर में भी लोगों को पनाह दी, जो एक बहुत मानवीय दृष्टि से भी इनका एक बड़ा योगदान रहा इस इस आपदा की स्थिति में। उन्होंने सभी ने सभी को, जो कुछ लोग अपने रिलेटिव्स के घर गए और कुछ लोग इनके उन्होंने अपने घर पे ठहराया, जो एक बड़ा सराहनीय कदम था इनका। और मैं और सुबह अभी मैं जैसे ही मुझे मालूम हुआ आज डॉक्टर परमार की जयंती के बाद मैं यहाँ स्पॉट पे आया। रचना जी ने मुझे यहाँ पे सारा निरीक्षण भी कराया और हमने स्पॉट पे मेरे साथ हमारे ट्री कमेटी के जो मेंबर है आलोक पठानिया, वो भी मेरे साथ विजिट किया और हमारे एस डी एम जो है रूरल और अर्बन मेरी सभी से मेरी बात हुई है, रेवेन्यू के सभी डिपार्टमेंट से मेरी अधिकारियों से बात हुई है और डी एफ ओ से भी मेरी बात हुई है, और चाहे अर्बन के हैं चाहे वो रूरल के हैं, सभी ने एक मत से हमने एक इसका संज्ञान लिया और स्पॉट पे हमने ये फैसला किया कि एक सूखा पेड़ है उसको भी बहुत इमीडिएटली निकालना बहुत ज़रूरी है और उसके साथ एक पेड़ रात को जो गिरा हुआ था उसको भी हमने हटा रहे हैं और उसके साथ एक और पेड़ जो है वो बिल्कुल गिरने की स्थिति में है और उसको अगर नहीं निकाला गया तो उसमें जान माल का नुकसान का होने का ख़तरा है। तो हमने वो फैसला किया कि उन पेड़ों को हम दोनों को निकाल रहे हैं और ऐसा आ, सूचना हमने सभी अधिकारियों को भी और जो कंसर्निंग अथॉरिटी है सबको दी दी गई।